नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ आरजे अंजू। Radio Hindustan के न्यूज़ स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज खबर ब्रिटेन से है। ब्रिटेन की खबर ने अभी पूरी दुनिया में धूम मचा रखी है क्योंकि ऋषि सुनक बन गए हैं ब्रिटेन के प्रधानमंत्री। जी हाँ, वो मूल रूप से भारतीय हैं क्योंकि उनके माता पिता भारत से हैं और ऋषि सुनक के बारे में बताया जाता है कि उन्होंने ये जीत लिज ट्रस को हराकर हासिल की है। ये बताया जा रहा है कि दो महीने पूर्व उन्होंने पार्टी के भीतर प्रधानमंत्री पद के लिए हुए चुनाव में जो हिस्सा लिया था उसमें वो हार गए थे, लेकिन ये जैसे किसी चमत्कार की तरह लगता है कि वो डेढ़ महीने बाद ही यानी कि 45 दिन बाद लिज ट्रस ने इस्तीफा दे दिया प्रधानमंत्री पद से और ऋषि सुनक को एक और सुअवसर मिला है अपने आप को सिद्ध करने का और वो ये चुनाव जीत गए हैं और अब वो तैयारी में है अपने नए सरकारी आवास पर जाने की, टेन डाउनिंग स्ट्रीट जाने की तैयारी कर रहे हैं। सभी को इस बात को लेकर उत्सुकता है कि उनका वो नया घर कैसा होगा, नया बंगला कैसा होगा। तो चलिए हम आपको इसके बारे में जानकारी देते हैं कि उनके नए बंगले में अंदर जाते ही एक काले रंग का मुख्य द्वार है, जिससे भीतर जाने पर अतिथियों के स्वागत के लिए एक चेकवर्ड वे हॉल बनाया गया है और उसी हॉल से सीढ़ियाँ जाती हैं ऊपर की ओर और उन सीढ़ियों पर ऊपर जाते वक्त दीवारों पर पूर्व प्रधानमंत्रियों की तस्वीरें लगी हैं और ऋषि सुनक से पहले प्रधानमंत्री रही है लिज ट्रस। चलिए अब आपको ये भी उत्सुकता होगी कि अब उनकी सैलरी कितनी होगी, उनका वेतन कितना होगा। तो वित्त मंत्री के रूप में उनकी सैलरी रही है एक लाख इक्यावन हजार छः सौ उनसठ पाउंड, जबकि अब पीएम पद संभालने के बाद उनकी सैलरी सूत्रों के अनुसार ये जानकारी मिली है एक लाख इकसठ हजार चार सौ एक पाउंड हो जाएगी, जो कि करीब एक करोड़ इक्यावन लाख के करीब है। भारतीय मूल के ऋषि सुनक ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जब से बने हैं, उन्होंने एक नया इतिहास रच दिया है और ब्रिटेन की जनता के साथ साथ भारतीय इन जनता जो है वो भी बहुत खुश है, वो बहुत प्रसन्न है उन्हें वहाँ के पीएम के रूप में देखकर और सभी को आशाएँ हैं कि भविष्य में भारत के और ब्रिटेन के संबंध और ज़्यादा सुधरेंगे और उन्हें बहुत उम्मीदें और आशाएँ हैं। ब्रिटेन की जनता को तो है ही कि ब्रिटेन के जो गंभीर समस्या है, जो गंभीर मुद्दे हैं, उन पर वो अच्छी तरह कार्य करेंगे और उन्हें संभालेंगे और उन्हें सुधारेंगे। सभी को आशाएँ हैं। तो Radio Hindustan की ओर से ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ। तो हमारे साथ इसी तरह बने रहिए नई नई खबरें जानने के लिए। आगे हम आपको और भी नई नई खबरों से रूबरू कराएँगे। तब तक के लिए अनुमति लेती हूँ। नमस्कार।